हाय दोस्तों, मैं हूं प्रसेनजीत और आप देख रहे हैं Computorism. दोस्तों, जब भी डेटा को मार्च करना होता है तो हम लोग Concatenate function यूज करते हैं, लेकिन डेटा अगर बड़ा हो, अगर हम लोग Concatenate यूज करते हैं नॉर्मल तरीके से, तो एक एक सेल को सिलेक्ट करने में बहुत टाइम लग जाएगा। तो दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में यही सीखेंगे कि किस तरह से अलग तरीके से Concatenate function को यूज करके बड़ा डेटा को मार्च किया जाता है। बहुत ही आसान है, लॉजिक बस आपको समझना है। तो लॉजिक को पूरी तरह से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए। तो दोस्तों, यहाँ पे कुछ एम्प्लॉय कोड्स है और इन सारे कोड्स का हम लोग मार्च करेंगे Concatenate function को यूज करके, लेकिन अलग तरीके से। किस तरह से देखिए, is equal to Concatenate. इसके बाद जिस कॉलम में हम लोग ये फंक्शन अप्लाई कर रहे हैं उस कॉलम का फर्स्ट सेल, यानी कि बी कॉलम में हम लोग यहाँ पे Concatenate function अप्लाई कर रहे हैं, तो इसका फर्स्ट सेल हो गया बी वन। तो इस सेल को सिलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे। इसके बाद दोस्तों हम लोग चाहते हैं कि दो कोड के बीच एक स्पेस आए एज ए सेपरेटर, तो इसके लिए कॉमा लगाने के बाद हम लोग डबल कोट के अंदर एक स्पेस डालेंगे। इसके बाद कॉमा लगा के इस सेल को सिलेक्ट करेंगे, यानी कि ए टू को, जिसमें हम लोग का फर्स्ट एम्प्लॉय कोड है। इसके बाद ब्रैकेट क्लोज करके एंटर दबाएंगे। तो यहाँ पे देखिए दो सेल का डेटा मार्ज हो गया। हालांकि यहाँ पे कुछ डेटा है नहीं, तो जिसकी वजह से यहाँ पे सिर्फ स्पेस, उसके बाद फर्स्ट एम्प्लॉय कोड शो कर रहा है। अगर यहाँ पे हम लोग कुछ डेटा डाल देते हैं तो देखिए यहाँ पे आ गया ए बी, उसके बाद स्पेस, उसके बाद एम्प्लॉय कोड। तो इस सेल को ब्लैंक ही रखना है, इसलिए इसको डिलीट कर देते हैं। अभी इसको हम लोग नीचे तक ड्रैग कर देंगे तो देखिए लास्ट सेल में जाके हमारा पूरा डेटा मार्ज हो गया है। तो दोस्तों यहाँ पे Concatenate क्या कर रहा है, साइड वाले सेल के साथ ऊपर वाले सेल को मार्ज कर रहा है, जहां पे ऑलरेडी उसके ऊपर वाले सेल्स का डेटा मार्ज किया हुआ है। तो इस तरह से जब भी आप इस फंक्शन को नीचे ड्रैग करते जाओगे ये डेटा को मार्ज करते जाएगा और लास्ट सेल में जाके पूरा डेटा मार्ज हो जाएगा। यहाँ पे एक बात ध्यान में रखना होगा दोस्तों, हम लोग जब ये Concatenate function अप्लाई किए थे उस सेल में ऊपर वाले सेल ब्लैंक था, तो जिसके वजह से स्टार्ट हो रहा है एक स्पेस के साथ। तो हर एक सेल में जो मार्ज किया हुआ डेटा आ रहा है वो स्टार्ट हो रहा है एक स्पेस के साथ। तो लास्ट सेल में जाके हम लोग यहाँ पे कॉपी करेंगे, उसके बाद पेस्ट स्पेशल कर लेंगे ऑल्ट ई एस भी करके, ताकि पीछे से हम लोग इस फंक्शन को हटा सके, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैंने पेस्ट स्पेशल कर दिया, अभी फंक्शन हट गया है। इसके बाद हम लोग एकदम डेटा के सामने जो एक्स्ट्रा स्पेस है इसको हटा देंगे। अभी देखिए एक्यूरेटली डेटा हमारा जो है वो पूरा मार्ज हो गया है। तो दोस्तों ये तो था सिंगल कॉलम। अब देखते हैं मल्टीपल कॉलम में किस तरह से इस फंक्शन को यूज किया जाता है। दोस्तों यहाँ पे देखिए सेम डेटा है, कोड के साथ नेम है, तो लॉजिक सेम है, is equal to concatenate bracket start. सबसे पहले सिलेक्ट करना है जिस कॉलम में हम लोग ये फंक्शन अप्लाई कर रहे हैं उस कॉलम का फर्स्ट सेल, यानी कि सी वन। इसके बाद कॉमा लगाएंगे और जैसे मैंने पिछले एग्जाम्पल में बताया था कि दो कोड और नेम के बीच, मतलब एम्प्लॉय वन का कोड और नेम हो गया, उसके बाद एम्प्लॉय टू और नेम के आगे एक स्पेस लाना है, तो यहाँ पे हम लोग डबल कोट के अंदर एक स्पेस डालेंगे, कॉमा लगाएंगे। इसके बाद सिलेक्ट करेंगे एम्प्लॉय वन का कोड, कॉमा लगाएंगे, एम्प्लॉय वन का नेम। अभी हम लोग चाहते हैं कि एम्प्लॉय वन का जो कोड है और जो नेम है इसके बीच एक हाइपेन आए, तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे आके डबल कोट के अंदर एक हाइफन लगाएंगे, कॉमा लगा देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों का फंक्शन जो है वो कंप्लीट हो गया। अभी हम लोग एंटर दबाएंगे तो देखिए यहाँ पे आ गया, जैसे पिछले एग्जाम्पल में भी आया था, इस सेल में डेटा नहीं है तो जिसके वजह से इस सेल में एक स्पेस आया, उसके बाद एम्प्लॉय वन का कोड और नेम आया। अभी इसको हम लोग नीचे तक ड्रैग कर देंगे तो देखिए हर एक एम्प्लॉय कोड और एम्प्लॉय नेम के बीच एक हाइफन आया और दो अलग एम्प्लॉय कोड और नेम के बीच एक स्पेस आ गया। जैसे कि एम्प्लॉय वन का कोड हाइफन एम्प्लॉय वन का नेम, उसके बाद स्पेस देके एम्प्लॉय टू का कोड हाइफन देके एम्प्लॉय टू का नेम। तो इस तरह से डेटा देखिए पूरा मार्ज हो गया बड़े आसानी से चुटकियों में। अभी देखते हैं अगर डेटा हॉरिजॉन्टली है तो किस तरह से मार्ज किया जाता है। लॉजिक सेम है, बस अगर आपका लॉजिक क्लियर हो गया तो ये बहुत आसान है। Is equal to concatenate bracket start, first उस सेल को सिलेक्ट करना है जिस कॉलम में हम लोग ये फंक्शन अप्लाई कर रहे हैं उसका फर्स्ट सेल। तो यहाँ पे तो कॉलम नहीं, यहाँ पे तो हम लोग रो वाइज कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम लोग रो का जो फर्स्ट सेल है यानी कि हम लोग तीन नंबर रो पे ये फंक्शन अप्लाई कर रहे हैं तो इसका फर्स्ट सेल हो गया ए थ्री। तो हम लोग इस सेल को सिलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे और दो एम्प्लॉय डिटेल्स के बीच एक स्पेस लाना है तो इसलिए यहाँ पे हम लोग डबल कोट के अंदर एक स्पेस लाएंगे, कॉमा लगाएंगे, एम्प्लॉय वन का कोड सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद कॉमा लगा के डबल कोट के अंदर एक हाइफन, क्योंकि एम्प्लॉय का कोड और नेम के बीच हाइफन लाना है, इसके बाद कॉमा लगाएंगे, इसके बाद फर्स्ट एम्प्लॉय का नेम सिलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट क्लोज एंटर। तो यहाँ पे देखिए आ गया है। अभी इसको हम लोग लास्ट तक ट्रैक कर देंगे, बढ़ा देते हैं सेल को, तो देखिए यहाँ पे लास्ट सेल में जाके डेटा पूरा मार्ज हो गया और ठीक उसी तरह से मार्ज हुआ जैसे हम लोग पिछले एग्जाम्पल्स में देखे थे। तो दोस्तों लॉजिक सेम ही है, चाहे डेटा आपका वर्टिकली हो या फिर हॉरिजॉन्टली हो, लॉजिक अगर आप समझ गए तो ये बहुत आसान है। तो दोस्तों आई होप आप लोगों को समझ में आया किस तरह से concatenate function को इस तरह से अप्लाई करके बड़े से बड़े डेटा को बहुत आसानी से मार्ज किया जाता है। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, या फिर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं मेरे इस चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही है, फिर मिलेंगे एक नया वीडियो के साथ नया फंक्शन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।